चलिए भाई, सभी चैंपियंस का एक बार फिर से वेलकम है एक प्यारे से सेशन में, छोटे से सेशन में। ये छुटकू सा सेशन है। और छुटकू सा सेशन क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे यंग वंश के बारे में। यंग वंश मतलब जानते हो कि किसके बच्चे, जैसे काऊ के बच्चे को क्या कहते हैं, और कैमल के बच्चे को क्या कहते हैं, बियर के बच्चे को क्या कहते हैं, सब अलग-अलग कैटेगरी। यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन बन जाता है। तो आइए एक छोटे से वीडियो में इसको कवर अप कर लेते हैं, अ, पूरा सेगमेंट, और होप सो ये आपको पसंद आएगा। वैसे इस सेगमेंट को कराने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अगर मैं कराऊंगा नहीं तो आप अपने एंड से कर नहीं पाओगे, ठीक है। तो ये सेलेक्टेड करके थोड़ा सा मैं वन, वन वर्ड है बेसिकली, एक तरीके से कहो तो, वो मैं आपको सेलेक्ट करके दे रहा हूँ और उसमें भी मैं आपको इम्पोर्टेंट मार्क करके दूंगा। अगर आप पूरा नहीं पढ़ना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, जिनमें इम्पोर्टेंट मार्क है वो आप उनको ज़रूर ध्यान से देखिएगा। चलिए फिर विदाउट डिले स्टार्ट करते हैं। तो ये यंग वंस हैं, इस साइड पूरे यंग वंस लिखे हुए हैं, बस इनको ध्यान से सुनते हुए जाइएगा। और कुछ में मैं टेक्निक भी बताऊंगा कैसे याद करना है। जैसे एस के लिए, एस के यंग वंस को क्या बोलते हो, फूल बोलते हो, है ना। बटरफ्लाई के लिए क्या यूज करते हो, कैटरपिलर यूज करते हो। और कॉक के लिए क्या यूज करते हो, कॉकरेल यूज करते हो। ये तो इसी से याद कर पाओगे, कॉक से ही कॉकरेल बन गया। काऊ के लिए ये इंपॉर्टेंट है और ये पूछा जाता है। काऊ का जो यंग वंश है वो हीफर है, है ना, बछड़ा या बछिया जो भी कहना चाहो आप, तो उसको हीफर बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा यहाँ से। डॉग का पपी होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, डॉग का पपी, है ना। तो इस स्लाइड से बेसिकली बाकी अगर याद रख पाते वैसे तो ये तो याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है, वैसे भी याद हो जाएगा, है ना। बाकी बटरफ्लाई के लिए कैटरपिलर और एस के लिए फूल है। तो यहाँ पर दो ही ध्यान रखने हैं, ये आपके काऊ और डॉग का। तो पहली वाली स्लाइड से दो इंपॉर्टेंट वर्ड आपको देखने को मिले। सर दूसरी स्लाइड में चलता है। ईगल का एगलेट होता है, ये तो आप एक बार भी पढ़ लोगे तब भी क्लियर हो जाएगा, है ना। ईगल का जो यंग वंश है उसको क्या बोलोगे, एगलेट बोलोगे। तो ये तो याद करने की ज़रूरत नहीं है। फाउल का चिकन होता है, ये वैसे और भी आगे मिलेगा आपको। फाउल का क्या हो जाएगा, चिकन हो जाएगा। गोट का किड, ये इंपॉर्टेंट है। गोट का क्या हो जाएगा, किड हो जाएगा, गोट का किड, है ना। और हेयर का क्या हो जाएगा, लेवरेट, ये भी इंपॉर्टेंट है। हेयर मतलब हिरन की बात कर रहा है, इसका लेवरेट, तो ये ध्यान रखिए कि ये इंपॉर्टेंट है, गोट का किड और हेयर का लेवरेट। इनमें जो इंपॉर्टेंट है वो नोट डाउन करना और उनको लिखने की कोशिश करना है, क्या सारे लिख पा रहे हो आप, है ना। हॉर्स का वैसे फेमिनिन आप देखते हो तो मेयर बन जाता है, लेकिन यहाँ पर फोल और कोल्ट दोनों बन जाते हैं। वैसे कोल्ट ज़्यादातर पूछा जाता है, हॉर्स का कोल्ट, है ना, तो ये ध्यान रखना, हॉर्स का कोल्ट। तो यहाँ से दो इंपॉर्टेंट हैं, एक गोट का ध्यान रखना और एक हेयर का याद रखना, ठीक है। बाकी याद रखना चाहते हो तो हॉर्स का भी रख सकते हो, ईगल का तो एगलेट वैसे भी याद हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अ, मेयर का फिली, मेयर का फ्ली, है ना। जैसे आपने अभी हॉर्स के लिए कोर्ट यूज किया है, वैसे मेयर के लिए क्या यूज करोगे, फ्ली। फ्ली मतलब फीमेल के लिए, कोर्ट मतलब मेल के लिए, बस ये अंतर है दोनों में अगर देखोगे तो। पिग का पिगलेट, ये तो कई बार ये एल ई टी लगा करके भी आप, अ, उसका फेमिनिन बना ले, उसका यंग वंस बना लेते हो, जैसे ईगल से एगलेट बनाया आपने, है ना। अ, स्टेलियन हॉर्स, ये भी हॉर्स के लिए यूज करते हैं, हॉर्स के एक तरीके के प्रजाति कह सकते हो। कोर्ट या फोल, पीछे आप पढ़ ही चुके हो स्टेलियन के लिए कोर्ट या फिर फोल, है ना। बर्ड का नस्लिंग, बर्ड का क्या हो जाएगा, नस्लिंग, और कैट का हो जाएगा किटन। यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो एक इंपॉर्टेंट वर्ड ये है और मेयर का फिली ये है, दो इंपॉर्टेंट वर्ड हैं इस स्लाइड में, तो मेयर का फिली और कैट का किटन। बाकी ध्यान रखिएगा हॉर्स को ही क्या बोलते हैं, स्टेलियन बोलते हैं, तो उसी तरीके से आपको याद रह जाएगा कि हॉर्स का जो है वही, अ, स्टेलियन का है, है ना। पिग का पिगलेट बन जाएगा, ईगल का इगलेट बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट काउ, अगले वाले पे आता है नेक्स्ट। काउ का काफ, है ना, बछड़ा जिसको बोलते हो आप, है ना। तो ये क्या हो गया, काउ। काउ वाला भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। काउ। डियर का क्या हो जाएगा, फॉन हो जाएगा। और डक का डकलिंग, डक का डकलिंग, ये तो याद भी नहीं करना है, ये तो वैसे याद हो जाएगा। ईगल का एगलेट, पिग का पिगलेट, डॉग का डकलिंग, है ना। क्रो वाला भी आपको याद हो गया होगा, क्रो से ही बनता है। एलिफेंट का क्या होता है, काफ होता है। फ्रॉग का टैडपोल होता है, ये ध्यान रखना, फ्रॉग वाला ये भी ठीक है, इंपॉर्टेंट है। डियर का फॉन, ये भी ध्यान रखना। यहाँ से तीन फिर से आपको ध्यान रखने हैं, काउ, डियर और फ्रॉग। काउ देखिए, जैसे ये वर्ड है कॉफ ना, ये कई के लिए आ जाता है, जैसे यहाँ पर एलिफेंट के लिए भी आ गया, काउ के लिए भी आ गया है, पीछे भी आप यूज किए हो, है ना। तो ऐसा नहीं है कि एक के लिए एक ही होगा, कई वर्ड वो जो कॉमन होते हैं कहीं में। जैसे गूज का गूजलिंग, अगले वाले वर्ड पे आ जाए, जैसे गूज का गूजलिंग, जैसे अभी आपने एक वर्ड पढ़ा था, कौन सा, ये वाला आपने कहा था डक का डकलिंग, वैसे गूज का गूजलिंग। तो जैसे आपने लट लगा करके उसका यंग वंश बनाया था, वैसे आईएनजी लगा करके भी आप बना लेते हो। तो गूज का गूजलिंग। हैन का पपेट, ये वाला ध्यान रखिएगा, हैन का पलट, पलट है सॉरी, हैन का पलट। लायन का, बियर का, फॉक्स का, तीनों के लिए कब यूज करते हैं। लायन, बियर और फॉक्स तीनों के लिए कब यूज करते हैं, इंपॉर्टेंट है। आउल का आउलेट, तो तीन आपने पढ़े हैं, एक ईगल है, एक ईगल है, एक पिग है, एक आउल है, और तीनों का एल ई टी लगा करके बना लेते हो या ई टी लगा करके बना लेते हो, है ना। तो पिगलेट, इगलेट या फिर आउलेट, है ना, ये ध्यान रखना। सीप का लैम्ब, ये इंपॉर्टेंट है, सीप का क्या हो जाएगा, लैम्ब हो जाएगा। और स्वान का स्वान, स्वान मतलब क्या कहोगे आप, हंस, है ना, एक तरीके से। तो ये क्या बन जाएगा, ये इसको क्या, इसका भी इम्पोर्टेंट है, ये सिग्नेट, ठीक है। यहाँ से तीन इंपॉर्टेंट है, हैन का पलेट कहोगे, लायन, बियर और फॉक्स का कब, सीप का लैम्ब और स्वान का सिग्नेट, है ना। आ, ये देखिएगा एक चीज़, ये तो ये तो याद ही कर पाओगे आप। और गूज का गूजलिंग आईएनजी लगा करके बना लोगे, है ना, कुछ जैसे आईएनजी, जैसे डक का डकलिंग अभी आपने कहा, गूज का गूजलिंग बन गया, ठीक है। अनदर वन, आगे चलते हैं। तो ये तो सेम ही हो गया है, आगे चलते हैं। तो ये सारे वर्ड्स थे, इंपॉर्टेंट वर्ड मैंने मार्क कर दिए। एक बार फिर से मैं आपको पूरी बात समझा देता हूँ सो that आप आसानी से कर पाओगे, ठीक है। पहले वाले में तो ज़्यादा आपको दिमाग लगाना नहीं है, केवल आपको ध्यान रखना है कौन सा काउ, काउ का हीफर, ये बेसिकली फीमेल अगर यंग वंस है तो उसको हीफर बोलते हो, है ना। जैसे आगे आपने काउ के लिए एक वर्ड और भी यूज किया है, अगर देखें यहाँ पर काउ के लिए आपने कॉफ यूज किया है, कॉफ बछड़े के लिए यूज करते हैं, और जो हीफर है वो बछिया है जिसको बेसिकली बोलोगे। तो कई बार वो जो यंग वंस हैं उनमें भी मैस्कुलिन के लिए अलग, फेमिनिन के लिए अलग वर्ड हो जाता है, तो ये वाली बात आपको समझनी पड़ेगी, है। तो यहाँ पर आपने कौन-कौन से वर्ड पर फोकस किया है वो देखिएगा। कॉक वाला क्लियर हो गया, काउ वाला, काउ वाला इंपॉर्टेंट है, डॉग का क्लियर है, ये इंपॉर्टेंट है, ईगल का ईगलेट हो ही गया, गोट, गोट का किड होता है, ध्यान रखिएगा, हेयर का लेवरेट होता है, ये इंपॉर्टेंट है, हेयर वाला कई बार पूछ लेता है आपसे, हेयर का क्या होता है, लेवरेट होता है, ये वाली बात ध्यान रखिएगा। अरे हॉर्स का फोल या कोल्ट, और हॉर्स के लिए वर्ड एक आपने स्टेलियन अभी पीछे पढ़ा था। मेयर का फ्री हो जाएगा, पिग का पिगलेट, स्टेलियन का कोर्ट, कोर्ट या फोल, बर्ड का नस्लिंग और कैट का किटन। कैट वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कैट के यंग वंश को क्या कहते हैं, तो कैट के यंग वंश को किटन कहते हैं, है ना। काउ का कॉफ हो गया, और आपने पीछे हीफर भी पढ़ा है, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है। डियर का फॉन हो जाएगा, डक का डकलिंग, एलिफेंट के लिए भी कॉफ यूज करते हैं, और फ्रॉक का टैटफोल हो गया, गूज का गूजलिंग, हैन का पलेट, लायन, बोर, बियर और फॉक्स का कब, आउल का आउलेट, सीप का लैम, स्वान का सिग्नेट, है ना। ये तो सेम स्लाइड रिपीट हो गई है। तो होप सो अब आपको यंग वंश में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, और इन्हीं में से यंग वंश कोई उठा करके आपसे पूछ लेगा, तो इनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। और बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। ये छोटा सा छुटकू सा सेशन था, होप सो आपको हेल्प करेगा। बाकी अब एक सेशन हमारा होगा यहाँ पर हम लोग फ्लैश के बारे में बात करेंगे, किसके फ्लैश को क्या कहते हैं। एक सेशन होगा जहाँ पर एनिमल साउंड के बारे में हम बात करेंगे। एक सेशन होगा जहाँ पर हम कंपैरिजन के बारे में बात करेंगे, किसकी कंपेयर किससे करते हैं। कई बार वो बेसिक से क्वेश्चन दे देता है, ठीक है। Thank you so much for attending this valuable session. Thank you, जय हिंद।